आपके हाथ में जो Watch है ना, वो भी एक चौबीस घंटे चलने वाली मशीन ही है आपके गाड़ी की तरह। जितना केयर और जितना प्यार आप अपने बाइक से या अपने कार से करते हैं ना, बस हफ्ते में एक दिन संडे को थोड़ा सा टाइम और थोड़ा सा अटेंशन अपने Watch पे दे के देखिए। मैं वादा करता हूँ आपका Watch हमेशा मिंट कंडीशन में रहेगा, एकदम स्मूथ, ट्रबल फ्री, ख़राब होने के चांसेस बिल्कुल ज़ीरो। इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ कुछ गलतियाँ जो हम जनरली करते हैं जिनसे वॉचेस सीधे आई सी यू में चले जाते हैं, और साथ में कुछ टिप्स और कुछ बेस्ट प्रैक्टिसेस भी शेयर करने वाला हूँ जो मैंने ओवर the year सीखी हैं इन वॉच कलेक्शन को बनाते हुए। तो वीडियो को एंड तक देखिए एंड अपने फैमिली वालों के साथ भी शेयर कीजिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj, welcome back to Watchgyan Hindi, जहाँ पे सिर्फ वॉचेस की बातें होती है। वॉचेस सिर्फ एक फैशन एसेसरी नहीं है, आपके सनग्लास और शूज़ की तरह वॉच मैनकाइंड का इंपॉर्टेंट इनोवेशन है। इमेजिन करिए आप आर्मी के सोल्जर हो जो सियाचिन के बर्फीले पहाड़ पे ड्यूटी कर रहा है। पाँच बजे के बाद बर्फ़ गिरने वाली है, तो आपको देखना है कि टाइम कितना हुआ है। मोबाइल फ़ोन तो कोई काम का नहीं है, वहाँ पे नेटवर्क भी नहीं आएगा और बैटरी भी डिस्चार्ज हो गई है। तो वॉच एक लाइफ सेवर है, वॉच की एक पर्पस है, बस आपके वॉच को थोड़ी सी रिस्पेक्ट की और थोड़ी सी अटेंशन की ज़रूरत है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Watch cleaning. वॉचेस के सबसे बड़े दुश्मन है धूल, मिट्टी और पानी। क्लीनिंग स्टार्ट करने से पहले नीचे एक सॉफ्ट टॉवल रख लीजिए। हफ्ते में एक बार संडे को एक नॉर्मल माइक्रोफाइबर क्लॉथ से वॉच को क्लीन करिए। अगर आपके पास स्प्रिंग बार टूल है तो आप बेल्ट को निकाल के इन लग्स वाले पार्ट को क्लीन कर सकते हैं, because सबसे ज़्यादा कचरा यहीं पे जमा रहता है। वैसे कुछ लेदर बेल्ट्स आते हैं क्विक रिलीज पिन के साथ, जिनमें आपको स्प्रिंग बार टूल की ज़रूरत नहीं है, बस आप डायरेक्टली हाथ से ही बेल्ट को निकाल सकते हो। अगर आपका वॉच वाटर रेजिस्टेंट है मोर देन हंड्रेड मीटर्स और वॉच में स्क्रू डाउन क्राउन है, तो महीने में एक बार एक ब्रश के मदद से इस नॉर्मल क्लीन पानी में डुबाकर सीधे इस ब्रश से वॉच की सफाई कर सकते हैं। Very important, crown fully inserted होना चाहिए क्लीनिंग से पहले, वरना पानी अंदर चला जाएगा। इस वाटर एंड ब्रश क्लीनिंग से जो भी पतला लेयर होगा ऑयल का या ग्रीस का, वो निकल जाएगा। जनरली सोप या डिटर्जेंट यूज़ करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए आप सोप का यूज़ मत करिएगा। वाटर रेजिस्टेंस, वॉच में वाटर रेजिस्टेंस दिया हुआ है तो पानी के साथ एक्सपेरिमेंट करने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि फाइनली आपका वॉच वाटर रेजिस्टेंस टेस्ट वगैरह फैक्ट्री में पास करके ही निकला है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप वॉच पहन के नहाने गए हो। अगर आपको अपने वॉच में लॉन्जिटिविटी चाहिए तो बीच वाले नमकीन पानी से वॉच को दूर रखिए, because salt water में करोजन वाली प्रॉपर्टीज़ होती है। हाथ धोने के टाइम सोप सिर्फ हाथ में लगाइए, वॉच पे नहीं। और अगर आपके वॉच में फिफ्टी मीटर्स का वाटर रेजिस्टेंस है या फाइव ए टी एम का वाटर रेजिस्टेंस है या उससे भी नीचे है, तो उन वॉचेस को पानी से दूर ही रखिए। Watch storage, वॉच को डायरेक्ट सनलाइट में रखने से कलर फेड हो जाएगा। बेस्ट तरीका है वॉचेस को किसी बंद जगह में, कबर्ड या ड्रावर में रखिए। वॉच बॉक्सेस हज़ार रुपये में मिल जाते हैं अमेज़न पे, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
अगर Watch Box नहीं है तो आप कुछ डी I Y कर सकते हो, जैसे मोबाइल के जो केस आते हैं ना उसके अंदर वॉच डाल सकते हो, या अपने ड्रावर में कुछ जगह बना के एक सॉफ्ट टॉवल के ऊपर वॉचेस को स्टोर कीजिए और ऊपर से ढक दीजिए। वॉचेस को कभी भी ऐसे फेस डाउन मत रखिए, हमेशा फेस अप ही रखिए, क्योंकि मिनरल क्रिस्टल ग्लास में स्क्रैचेस ईजिली आ जाती है। अगर पॉसिबल है तो सिलिका जेल पैकेट्स वॉच के पास रख देने से कोई मॉइस्चर वगैरह होगा तो सिलिका जेल ऑब्जर्व कर लेगा, स्पेशली अगर आप समुंदर के पास रहते हैं। मैग्नेटिज्म, आपने सोचा नहीं होगा बट आपके वॉचेस का एक साइलेंट किलर है और वो है आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। जी हाँ दोस्तों, मैग्नेटिक फील्ड वाले ऑब्जेक्ट से वॉचेस को दूर रखिए, जैसे लैपटॉप, स्पीकर्स, फ़ोन्स एक्सेट्रा। इन डिवाइसेस से वॉचेस मैग्नेटाइज हो जाती है और लॉन्ग टर्म में मूवमेंट की रिलायबिलिटी कम हो जाती है। सो कोशिश करिए कि वॉचेस को जब भी आप स्टोर करते हो तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के साथ मत रखिए। वैसे आजकल डी मैग्नेटाइजर डिवाइसेस मार्केट में मिल रहे हैं जिससे आप वॉच को डी मैग्नेटाइज कर सकते हैं। कुछ एक्सपेंसिव वॉचेस जैसे रोलेक्स मिलगॉस में एंटी मैग्नेटिक वॉच मूवमेंट होते हैं जिससे मैग्नेटिक फील्ड का कोई इफेक्ट वॉच पे नहीं आता है। Watch movement care. Watch movements या सिंपल लैंग्वेज में वॉचेस का मशीन दो तरह का होता है। क्वार्ट्ज मूवमेंट जो बैटरी सेल से चलने वाला वॉच है और ऑटोमेटिक मूवमेंट जो बिना सेल वाला मैकेनिकल मूवमेंट वाला वॉच है। सोलर में अभी नहीं जाते हैं। अगर आपका वॉच क्वार्ट्ज मूवमेंट वाला है, टिक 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 वाला, तो कोई भी सर्विसिंग करने की ज़रूरत नहीं है। बस ये मत करना कि अभी मैं वॉच को यूज़ नहीं कर रहा हूँ तो मैं बैटरी बचाने के लिए क्राउन पुल करके रख देता हूँ। ये बड़ी वाली गलती है। नंबर वन, इवन दो आपने क्राउन पुल करके रखा है, इससे सिर्फ वॉचेस के हैंड्स नहीं मूव होंगे पर बैटरी अभी भी यूज़ हो रही है। और नंबर टू, क्राउन पुल करके रखने से डस्ट और मॉइस्चर वॉच के अंदर चला जाएगा और फिर वॉच में कोविड हो जाएगा। वॉचेस भी आपके गाड़ी की तरह ही है, बंद करके रखोगे तो ख़राब हो जाएगी। अच्छा, क्वार्ट्ज वॉच दो साल बाद स्लो डाउन हो जाएगा, फिर चलना बंद हो जाएगा, यानी बैटरी रिप्लेस करने का टाइम आ गया है। बैटरी चेंज करने में देर मत कीजिए, because अगर आपने ख़राब वाला सेल वॉच के अंदर छोड़ दिया तो अंदर लीकेज हो जाएगा और आपका पूरा मूवमेंट ख़राब हो जाएगा। मेरे साथ ऑलरेडी हो चुका है। मैकेनिकल या ऑटोमेटिक मूवमेंट केयर। अगर आपके पास ऑलरेडी एक मैकेनिकल या ऑटोमेटिक मूवमेंट वाला वॉच है तो वॉच को वाइंड करके रखने से सर्विसिंग के टाइम पे ज़्यादा इश्यूज नहीं मिलेंगे, क्योंकि इन मैकेनिकल या ऑटोमेटिक मूवमेंट्स में मूविंग पार्ट्स होते हैं, लुब्रिकेटिंग ऑयल होता है, तो इसलिए जितना आप वॉच को चालू रखेंगे उतना ऑयल सर्कुलेट होगा और वॉच अच्छे कंडीशन में रहेगा। अगर आपका वॉच मैकेनिकल मूवमेंट वाला है तो इसका मतलब आपके वॉच का मेन स्प्रिंग सिर्फ मैनुअली हाथ से वाइंड करने से ही चलेगा। तो डेली सुबह या डेली शाम को जो भी टाइम आपको सूट करता है, आपने रोज़ वॉच को वाइंड करना है। अगर आपका वॉच नया है यानी मूवमेंट ऑटोमेटिक है, इसका मतलब मेन स्प्रिंग एक रोटर से कनेक्टेड होता है और इस रोटर को एनर्जी मिलती है वॉच के मूवमेंट से या रिस्ट के मूवमेंट से, और इस एनर्जी को रोटर रिजर्व कर लेता है जिसको हम पावर रिजर्व कहते हैं। ऑटोमेटिक मूवमेंट में अगर वॉच यूज़ नहीं करते हैं तो हफ्ते में बस एक बार वॉच को थर्टी फोर्टी टर्न्स वाइंड कर देने से काम हो जाएगा। वाइंड करने के लिए क्राउन को पूरा अंदर पुश करके अपवर्ड्स डायरेक्शन में घुमाना है। अच्छा, मूवमेंट ऑटोमेटिक है या मैकेनिकल है कैसा पता चलेगा? आसान है, बस ऑटोमेटिक मूवमेंट वाला वॉच थोड़ा शेक करने से चलने लगेगा, जबकि मैनुअल वाले में स्टार्ट होने के लिए चाबी देनी पड़ेगी। ऑटोमेटिक वाले में ये रोटर भी देख के पता कर सकते हैं।
ऑटोमेटिक Watch की सर्विसिंग। ऑटोमेटिक वॉचेस में सर्विसिंग करना ज़रूरी है because इसके अंदर मूविंग पार्ट्स होते हैं। बट अगर आप दस साल तक सर्विसिंग नहीं करोगे तब भी ये वॉच चलती रहेगी। अगर आप एवरी फाइव इयर्स वॉच को सर्विसिंग के लिए भेजोगे तो आपकी वॉच की लाइफ लंबी हो जाएगी, चालीस साल पचास साल। Seiko के वेबसाइट पे इन्होंने कहा है कि तीन साल में एक बार ऑथोराइज सर्विस सेंटर में ही सर्विसिंग करनी चाहिए। सर्विसिंग में ये लोग क्या करते हैं कि वॉच पार्ट्स की क्लीनिंग करते हैं और पुराने ऑयल को चेंज कर देते हैं। गैस्केट वगैरह अगर ख़राब है तो रिप्लेस कर देते हैं। गाड़ी में जैसे इंजन ऑयल चेंज होता है ना, वही वाला हिसाब है। Watches are delicate. Watches delicate होती है। अगर वॉच गलती से गिर गई या कोई इम्पैक्ट लगा तो वॉच ख़राब हो जाती है। अगर आपको पता है कि जिम जाना है या कोई हैवी वाला काम करना है तो समझदारी इसी में है कि इन डेलिकेट ड्रेस वॉचेस को पहन के बाहुबली वाला काम मत कीजिए। एक सस्ता बीटर वॉच खरीद ले, जैसे ये Casio का shock proof G Shock which is made from shock resistance, या ये हज़ार रुपये वाला Casio का M R W two hundred H, या ये दो हज़ार रुपये वाला Timex एम एफ थर्टीन। सारे वॉचेस का रिव्यू चैनल पे है। इन वॉचेस को पहन के आप बेफिक्र कोई भी काम कर सकते हैं। मेरी वाइफ ने इस दस हज़ार रुपये वाले Fossil Watch को एक टेबल पे रखा था और एक्सीडेंटली ये वॉच गिर गया, ग्लास टूट गया और नया ग्लास लगाने के लिए हज़ार दो हज़ार रुपये लग जाएंगे। वॉचेस को सेफ प्लेस पे रखिए, एज ऑफ the table या ऐसे ही ड्रावर में फेंकने से ज़्यादा रिस्क होता है स्क्रैचेस आने का या डैमेज होने का। तो दोस्तों ये थे मेरे watch maintenance and care tips जिनसे आप अपने वॉच को हमेशा मिंट कंडीशन में रख सकते हो। वादा करिए कि आप भी आज से वॉच की केयर करेंगे और अपने फैमिलीज, रिलेटिव, फ्रेंड्स से ये वीडियो शेयर करेंगे ताकि वो लोग भी इन टिप्स को फॉलो कर सके। तो I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। पसंद आए तो लाइक करेगा एंड शेयर करना मत भूलेगा। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर, जय हिंद।